Hello everyone and welcome back to another episode of Digital Marketing Weekly Updates. Myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस वीडियो के लिए मेरे पास पांच अपडेट्स हैं जिनको मैं एक एक करके आप लोगों से शेयर करता हूं। गाइस, जो सबसे पहली अपडेट है ये गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस की टेस्टिंग से रिलेटेड है। गूगल अपने फीचर्ड स्निपेट वाले सेक्शन के अंदर कुछ और चीज़ों को टेस्ट कर रहा है। जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखें, हमारे पास एक एग्जाम्पल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ट्वीट में इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि इन्होंने यहाँ पर एक्सप्रेस वीपीएन रिव्यू सर्च किया, तो आप देख सकते हो यहाँ पर फीचर्ड स्निपेट के अंदर फ्रॉम द वेब, अगर आप देखो यहाँ पर तो फ्रॉम द वेब नाम से एक सेक्शन आपको दिख रहा है जिसके अंदर इससे रिलेटेड जो रिव्यूज दूसरी वेबसाइट के ऊपर हैं वो यहाँ पर गूगल जो है वो दिखा रहा है अपने फीचर्ड स्निपेट के अंदर। जब कभी हम लोग अपडेट्स की बात करते हैं, अपडेट्स वाले वीडियो की बात करते हैं, बहुत ही कम ऐसा होता है कि किसी वीडियो के अंदर हम लोग टेस्टिंग की बात ना करें। गूगल बहुत सारी चीज़ों को टेस्ट करता रहता है, तो कोई ना कोई चीज़ हर हफ्ते आ ही जाती है। सेकंड जो अपडेट है वो रिलेटेड है manager account level reporting in Google Ads से। गाइज, अभी तक जो हम लोग Google Ads में रिपोर्टिंग देखते थे, डैशबोर्ड देखते थे, वो बेसिकली हम लोग को अकाउंट लेवल पर दिखाई देते थे। बट अब गूगल इस टाइप के फीचर्स को लॉन्च करा है जहां पर हम हमारे मैनेजर लेवल पर भी डिफरेंट अकाउंट्स की कंबाइंड रिपोर्ट जो है वो देख सकते हैं और डैशबोर्ड्स वहां पर हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। इसका जो अनाउंसमेंट है वो आप यहां पर देख सकते हो। जैसे ये दिख रहा है आपको review performance across accounts with manager account dashboard, और यहाँ पर ये पूरी इंफॉर्मेशन मेंशन है कि इस टाइप से अब आप डिफरेंट अकाउंट्स की जो समरी है, उनकी जो इनसाइट्स है, उनको आप देख सकते हो मैनेजर अकाउंट के लेवल पर। तो ये अपडेट तेरह अप्रैल की है। थर्ड जो अपडेट है वो रिलेटेड है गूगल अपडेट से। गूगल का एल्गोरिथम अपने आप को जो है वो अपडेट करता रहता है और नई नई अपडेट्स गूगल लेकर आता रहता है, आप लोगों को पता है। बट कुछ अपडेट्स ऐसी होती है जो गूगल कंफर्म करता है और कुछ अपडेट्स ऐसी होती हैं जो गूगल कंफर्म नहीं करता है। तो अभी जो अपडेट की मैं बात कर रहा हूँ ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल की अपडेट है और ये अभी तक अनकन्फर्म्ड है। देखो कैसे पता चलता है कि कोई अपडेट आई है, हमें सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में काफ़ी मूवमेंट देखने को मिलता है जो हमारी डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स रैंक हो रही होती है उनकी पोजीशनिंग में। तो ये आइडिया लग जाता है SEO कम्युनिटी को कि कुछ ना कुछ अपडेट ज़रूर आई है, तभी तो जो वेबसाइट्स एक दूसरी पोजीशन पे रैंक कर रही थी वो अब वहां पर नहीं रैंक कर रही, जो पहली पे रैंक कर रही थी वो चौथी पे पहुंच गई, जो चौथी पे रैंक कर रही थी वो पहली पे आ गई, जो दसवीं पे रैंक कर रही थी वो पांचवी पे आ गई। तो इस टाइप की चीज़ें अगर सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में SEO कम्युनिटी को देखने को मिलती है तो समझ जाते हैं कि भाई कोई ना कोई अपडेट जरूर आई है। और ये चीज़ें हमें डिफरेंट डिफरेंट सेंसर्स के थ्रू भी पता चल जाए। जैसे सेमरश का सेंसर है, अगर आप यहाँ पर देखोगे और अगर आप ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को यहाँ पर देखोगे तो आप देखोगे कि यहाँ का जो डेविएशन है वो सबसे हाई है, है ना। तो इस दिन तो इस दिन जरूर कोई ना कोई अपडेट आई हुई जिसकी वजह से सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में जो डिफरेंट वेबसाइट्स रैंक हो रही हैं उनकी रैंकिंग पोजीशंस में कुछ चेंजेस जरूर देखने को मिले। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वोलेटिलिटी इज वेरी हाई, अगर आप देखो तो 9.2 की वोलैटिलिटी है, तो ये काफ़ी हाई वोलैटिलिटी हो जाती है। फाइन। एंड यहाँ पर भी अगर आप देखो तो मेरे पास web masters world dot com का एक फोरम है और यहाँ पर भी अगर आप देखो तो अप्रैल में अच्छा खासा डिस्कशन हुआ है रिगार्डिंग द अपडेट्स. फाइन, तो यहाँ से भी पता चल जाता है ये एक फोरम टाइप का है, लोग जब बातचीत करने लगते हैं ज़्यादा तो आप समझ जाओ कि कोई ना कोई अपडेट ज़रूर आई है। तो SEO कम्युनिटी में काफ़ी बातचीत इस चीज़ से रिलेटेड है, विच कंफर्म्स कि कोई अनकंफर्म्ड गूगल की अपडेट ज़रूर है। लेट्स सी गूगल इसको कंफर्म करता है या नहीं करता है, बट बहुत सारी ऐसी अपडेट्स हैं जिसको गूगल कंफर्म नहीं करता है और बहुत सारी ऐसी अपडेट्स हैं जिसको गूगल कंफर्म करता है। उसके बाद जो फोर्थ अपडेट है वो यहाँ गूगल बिजनेस प्रोफाइल से रिलेटेड है। गूगल बिजनेस प्रोफाइल के ऊपर बहुत सारे लोगों को स्कैम और स्पैम मैसेजेस आ रहे हैं, जिसके लिए जो गूगल है वो भी वार्न कर रहा है कि आपको ध्यान रखने की जरूरत है। और इस चीज़ को आप यहाँ पर देख सकते हो, जो गूगल की कम्युनिटी हेल्प है उसमें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे ऐसे लोगों ने पोस्ट की है जो ये बता रहे हैं कि उनको बहुत सारे जो स्कैम या स्पैम टाइप के मैसेजेस आ रहे हैं, तो आपको भी ये चीज़ पता होनी चाहिए। फिफ्थ जो अपडेट है वो है इमेजेस की इंडेक्सिंग से रिलेटेड। गूगल का कहना है कि मान लेते हैं आपकी वेबसाइट पे बहुत सारी इमेजेस हैं वो और इंडेक्स हो गई हैं। अब आपने क्या किया, किन्हीं रीजंस की वजह से हो सकता है कि आपने उन इमेजेस को रिप्लेस कर दिया, उन इमेजेस का जो फॉर्मेट है उसको चेंज कर दिया। जब आप सारी चीज़ें करते हो तो जो इमेजेस के यूआरएल होते हैं वो भी चेंज हो जाते हैं। अब गूगल का कहना है कि गूगल उस तरीके से पेजेस तो बड़ी जल्दी इंडेक्स कर लेता है, बट जब इमेजेस को इंडेक्स करने का नंबर आता है तो गूगल थोड़ा सा टाइम लेता है। तो अगर आपने एक साथ अपनी वेबसाइट की बहुत सारी इमेजेस को चेंज कर दिया, इसका मतलब कि अब गूगल टाइम लेगा उन इमेजेस को इंडेक्स करने में। और ये खुद गूगल का कहना है कि वो नॉर्मली वेब पेज की इंडेक्सिंग से ज़्यादा टाइम लेता है जब इमेजेस को इंडेक्स करने का नंबर आता है। सो गाइज ये कुछ अपडेट थी इस वीक की। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.